Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर 8 और इसका लेक्चर नंबर 4, जो कि इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है, है ना। मजा आ गया होगा लास्ट लेक्चर सुन के। चलो, antidiarrheal drugs. डायरिया क्या होता है हम सबको पता है, और डिसेंट्री क्या होता है? डायरिया डिसेंट्री है ना, दोनों लोग को क्या समझ लेते हैं लोग, सेम समझ लेते हैं कि यार लूज मोशन जैसी चीजें होंगी। चलो तो हम पहले ये डिफरेंस ही क्लियर कर लेते हैं कि डायरिया और डिसेंट्री में अंतर क्या है। लोग कई बार फैशन में बोलते हैं डिसेंट्री हो गया। अरे भैया डिसेंट्री ऐसे नहीं बोलते, डिसेंट्री डिसेंट्री कब बोला जाएगा समझो बात को। <laughs> चलो देख लो डिसेंट्री कब बोला जाएगा। डायरिया बोल सकते हो, लूज मोशन बोल सकते हो, डिसेंट्री नहीं बोलना जल्दी, डिसेंट्री खतरनाक होता है, डिसेंट्री खतरनाक होता है। कैसे आओ देखो, diarrhoea is a common health condition, common है, लूज मोशन हो जाते हैं, in which person suffer from watery and loose stool, पानी जैसा पतला पतला स्टूल, स्टूल मतलब पॉटी, स्टूल मतलब पॉटी होता है, पता होगा। Dysentery on the other hand is an infection, ये एक तरह का इंफेक्शन होता है, और इंफ्लामेशन, इंफ्लामेशन होगा आंतों का, of the intestine that can lead to the, जिसकी वजह से presence of blood in the watery stool, potty में खून आ जाता है, समझे। इसीलिए आपकी और डिसेंट्री मत बोलना, डिसेंट्री मतलब आपकी पॉटी में साथ साथ में ब्लड भी आ रहा है, ठीक है। It is also referred to as a bloody diarrhoea, इसी को हम लोग कई बार ब्लडी डायरिया, खूनी, आगे नहीं बोलूंगा, ठीक है, ब्लडी डायरिया कहते हैं इसको, ठीक। <laughs> चलो आगे आते हैं। चलो, डायरिया इज पासिंग, डायरिया का मतलब क्या है, पासिंग लूजर और मोर फ्रीक्वेंट स्टूल, पतला और मोर फ्रीक्वेंट, जल्दी जल्दी स्टूल पास होगा देन नॉर्मल फॉर यू, है ना। दिन में मान लो एक नॉर्मल इंसान सुबह जाता है, शाम को जाता है, नॉर्मल जाता है, लेकिन डायरिया में क्या होगा, दिन में 3 4 5 बार जाएगा और पतली लेटरिन आती है। Diarrhoea is too frequent often to precipitate passage of poorly formed stool, क्या टू फ्रीक्वेंट बहुत जल्दी जल्दी रहेगा, to precipitate passage of poorly formed stool, stool जो है प्रॉपर तरीके से नहीं बन पाता। प्रॉपर तरीके से बनने का मतलब क्या है, ठोस हो जाना चाहिए, आपस में चिपक जाना चाहिए, वो नहीं हो पाता है। Diarrhoea is defined by W H O as 3 और मोर। डब्ल्यू एच ओ कहता है जब दिन में आप 3 या 3 से ज्यादा लूज और वाटरी स्टूल करते हो तो आपको डायरिया मान लिया जाएगा। इन पैथोलॉजिकल टर्म, है ना, पैथोलॉजिकल टर्म में, बीमारी टर्म में समझे, it occur due to passage of excess water in faeces.
हम पैथोलॉजिकली मतलब बीमारी के तौर पे क्या कहेंगे, जब आपके पैसेज में आपका जब स्टूल करते हो बहुत ज्यादा पानी आएगा आ, उसमें पॉटी में, फीसिस में, this may be due to, ऐसा क्यों होगा? पानी आने की वजह क्या होता है? Decrease electrolyte and water absorption. आपकी जो आंत है जहां पे पॉटी बन रही होती है वहां से पानी का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है, तो पानी वहीं का वहीं रह जाता है, ठीक है। Increase secretion by intestinal mucosa, जो वहां का जो म्यूकस होगा वो और ज्यादा लिक्विड सिक्रीट कर देगा, जो कि नहीं करना चाहिए normally. Increase luminal osmotic load, osmotic load है ना, ऑस्मोसिस की वजह से भी और ज्यादा पानी आ जाएगा वहां पर। इंफ्लामेशन, इंफ्लामेशन समझते हो ना आप, inflammation of mucosa and exudation into the lumen, ठीक है ना, म्यूकोसा का इंफ्लामेशन होगा और एक्सुडेशन, कोई चीज जो है रिसाव, पानी जैसी चीज का एक्सुडेशन होना, बाहर निकलना किसमें, ल्यूमन, ल्यूमन मतलब पाइप में, कौन सा पाइप, इंटेस्टाइन के अंदर। तो ये सारी कंडीशन कहीं ना कहीं स्टार्ट हो जाती हैं और जिस रास्ते पर एक, एक तरह से कह सकते हो कि मतलब एक जेल टाइप की या पेस्ट टाइप में हमारा फीसिस को होना चाहिए, पानी बहुत ज्यादा आने की वजह से वो लिक्विड रूप में बदल जाती है। अब ड्रग फॉर डायरिया, देखो जरा इसमें सब जानते हो तुम लोग, एंटी माइक्रोबियल, अगर आपको क्या है किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से हुआ है, बैक्टीरिया वगैरह का इन्फेक्शन है, तो हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। प्रोबायोटिक बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं हम लोग, pharmacology में ही पढ़ चुके हैं हम लोगों ने, ठीक है ना। प्रोबायोटिक्स क्या होते हैं, लैक्टोबैसिलस, दही वगैरह खाते हैं, बिफिडोबैक्टीरियम सब पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। Then non specific diarrhoeal drug, ये स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है ना, जैसे कि एब्जॉर्बेंट है, एब्जॉर्ब कर लेंगे, जो टॉक्सिन्स वगैरह होते हैं एब्जॉर्ब कर लेंगे। एंटी सेक्रेटरी है, सिक्रीशन को रोकेंगे। एंटी मोटिलिटी ड्रग्स है, मोशन को थोड़ा कम कर देंगे जिससे कि लेटरिन बार बार ना हो। Then drug for inflammatory bowel disease, I B D, I B D, ठीक है ना, इंफ्लामेटरी बॉवल डिजीज पढ़ेंगे फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में, जिसके अंदर फाइव ए एस ए कंपाउंड, ठीक है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स आ जाते हैं इसके अंदर, और इम्यूनोसप्रेसेंट आ जाते हैं। इम्यूनोसप्रेसेंट क्यों आते हैं, बल्कि यूं कह लो कि ये सारी दवाइयां जो हैं फाइव, ये एक्चुअली क्या है, देखो इन्फ्लामेशन हो रहा है, जब इन्फ्लामेशन होता है तो उसको ठीक करने के लिए इम्यून सिस्टम आता है और फिर लड़ाइयां होती हैं तो और ज्यादा दिक्कत होती है, तो इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर दिया जाएगा और ये सारी दवाइयां क्या है, इन्फ्लामेशन को कम करती हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो drug for inflammatory bowel disease, जहां पे इन्फ्लामेशन होने की वजह से, इन्फ्लामेशन होने की वजह से बाउल्स हो रहे हैं, फीसेस हो रहे हैं, ठीक है। आगे देखते हैं अब हम लोग इसका प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट। अब देखो बेटा यहां पर क्योंकि आप एज ए फार्मासिस्ट है ना, तो जब डायरिया होता है तो ओ आर एस ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए। तो शुरुआती तौर पे हम इसको ट्रीटमेंट करने के लिए क्या करते हैं वो, और फिर दवाइयों को दोनों को अलग अलग तरीके से हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, इसका मैनेजमेंट का प्रिंसिपल क्या है? The priority measure in acute diarrhoea, जब बहुत जबरदस्त डायरिया होता है, is to prevent and reverse salt and, सबसे पहला कोशिश क्या होनी चाहिए कि आप रोकें और रिवर्स करें सॉल्ट एंड वाटर डिप्लीशन। जो पानी और नमक बॉडी से निकल गया है उसको रोके, रिवर्स कर दें, यानी बॉडी के अंदर वापस आए। In majority of cases this is the only measure, ज्यादातर केसेस में यही एक तरीका होता है, जो लूज मोशन की वजह से आपका बॉडी से पानी और नमक निकल गया वो पानी बॉडी में वापस आ जाए। मेजर ये हटा देंगे। This is the only measure needed. Rehydration can be done orally. अब हम रिहाइड्रेशन, रिहाइड्रेशन वापस बॉडी के अंदर पानी को डालना, ये हम लोग ओरली और आईवी दोनों कर सकते हैं। अगर मरीज खाने की अवस्था में है तो मुंह से पानी वानी पिलाएंगे, ओआरएस डाल डोल के, अदरवाइज हम लोग क्या करेंगे, आईवी ड्रिप लगा देते हैं, ठीक है। अब इंट्रावीनस रिहाइड्रेशन, इसकी बात करें अगर, इंट्रावीनस मतलब नसों में हमने ड्रिप लगा दी, it is needed only when, इसकी जरूरत तभी पड़ती है when fluid loss is severe, बहुत ज्यादा पानी निकल चुका है, that is more than 10% of body weight, body weight से 10% से ज्यादा पानी लॉस हो चुका है। If not promptly corrected it will lead to, it will lead to shock and death. अगर तुरंत इसको सही नहीं किया गया तो शॉक लगेगा और डेथ हो जाएगी, ठीक है। आगे आते हैं, और if patient is losing more than 10 M L per KG per hour, या पेशेंट लूज कर रहा है 10 M L per KG per hour और is unable to take enough oral fluid due to weakness, stupor और वॉमिटिंग, और या फिर ये कंडीशन हो सकती है कि इतना ज्यादा वीक हो गया है कि उसे वॉमिटिंग हो रही बार बार, स्टूपर, इतनी ज्यादा वीकनेस होगी कि वो ओरल मेडिसिन खा ही नहीं सकता। उस केस में हम लोग क्या करते हैं, इंट्रावीनस करेंगे, ठीक है। आगे आते हैं, ओरल रिहाइड्रेशन मुंह के द्वारा, एडवेंट ऑफ ओरल, एडवेंट मतलब जो शुरुआत होती है ओरल रिहाइड्रेशन की थेरेपी की, ORT, oral rehydration therapy, ORT full form याद रखेंगे, is considered a major advance of recent time. आजकल सबसे ज्यादा यही चलता है, जरा से लक्षण हो तुरंत मार्केट से ले आओ ओआरएस और पिला दो। If the fluid loss is mild, 5 से 7% बॉडी वेट है, और मॉडरेट 7.5%, 7.5 से 10% ऑफ बॉडी वेट है, ओआरटी कैन बी इंस्टीट्यूटेड, दिया जा सकता है फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, शुरुआत से ही। हम शुरुआत से ही ओआरटी, ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी कह लो, इस थेरेपी के तहत हम लोग क्या पिलाते हैं, ओआरएस, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट, है ना, बहुत तमाम मात्रा में मार्केट में अवेलेबल है। The principles governing composition of oral rehydration salt solution are, अब जो ओआरएस होता है उसके अंदर क्या क्या होना चाहिए और कैसे कैसे होना चाहिए वो समझ लो, very important. It should be isotonic, ये आइसोटोनिक होना चाहिए, मतलब हमारा जो बॉडी का फ्लूइड है उसके बाद आइसोटोनिक होगा, ना तो इसका ऑस्मोसिस ज्यादा होगा ना उसका ऑस्मोसिस ज्यादा होना चाहिए। अगर कम ज्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एडिमा हो सकता है, सूजन आ सकती है। और somewhat hypotonic, that is total osmolality, यानी कितनी होनी चाहिए, 200 से 310 milli osmole per litre. Diarrhoea fluid are approximately isotonic with plasma which is 290 milli osmole. जो डायरिया फ्लूइड होते हैं वो एकदम आइसोटोनिक होते हैं। अब आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक पता होगा, ये, ये बिल्कुल हाइपोटोनिक होती है प्लाज्मा। किसके साथ हाइपोटोनिक होना है इसको, सॉरी आइसोटोनिक होना है प्लाज्मा के साथ।
ठीक है, अब वो ये वैल्यू याद रहे चाहे ना रहे, फर्क नहीं पड़ता। The molar ratio of glucose should be equal to और समवट हायर देन सोडियम प्लस, ठीक है ना, बट नॉट एक्सीड 110 एम एम। ठीक है, ऐसा क्या कर रहा है, the molar ratio of glucose should be equal to somewhat higher than sodium plus but not exceed 110 mm। अब बीच में क्या बोल रहा है, excess glucose will be utilise in absorbing sodium plus present in the intestinal secretion. जो एक्सेस ग्लूकोज होता है वो यूटिलाइज हो जाता है सोडियम प्लस को एब्जॉर्ब कराने में। ठीक है, आगे आते हैं, इनफ के प्लस कितना होना चाहिए, 15 से 25 मिलीमोल एंड बाइकार्बोनेट या सिट्रेट 8 से 12 millimole should be provided to make up the losses in stool. जो स्टूल में लॉस हो गया है पोटेशियम का, उसको मेंटेन हो जाए बॉडी के अंदर, तो सोडियम, पोटेशियम एंड जो उसका ग्लूकोज वगैरह रहता है, कॉम्बिनेशन रहता है, जिससे कि बॉडी के अंदर जो चीजें लॉस हुई हैं वो प्रॉपर वापस आ जाए। क्लियर है बातें? अब ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है आजकल, जिंक देख लो, आजकल हर किसी में जिंक आ रहा है, जो अच्छा कॉम्बिनेशन होता है उसमें जिंक दिया जाता है, बच्चों वाले में खासकर। जिंक का क्या रोल है, जिंक इन पेडियाट्रिक डायरिया, जो बच्चों को डायरिया होता है, रिसेंट स्टडीज हैव शोन, आज की जो जल्दी में स्टडीज हुई उन्होंने दिखाया है that administration of zinc along with low osmolarity ORS reduces the duration and severity of acute diarrhea episodes. Zinc की वजह से जो सीवियरिटी होती है काफी हद तक और जल्दी कम कवर अप हो जाती है। In children below 5 year of age, continued zinc supplementation 20 milligram per day for 6 to 60 month age, 10 milligram per day for 0 to 6 month of age for 10 to 14 days following the diarrhea episode also reduces recurrences of diarrhea for the next 2-3 month. अगर हम लगातार ये जिंक दे रहे हैं तो अगले 2-3 महीने तक उसको डायरिया नहीं होगा, ये भी एक श्योरिटी हो जाती है। तो जिंक क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया आजकल, उसकी डोज भी यहाँ लिखी हुई है तो याद कर लेंगे जिंक क्यों दिया जाता है और किस लिए दिया जाता है और किस डोज में दिया जा रहा है। क्लियर है? तो जिंक इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे इसके ऊपर। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये कुछ खास खास बातें मैंने यहाँ डिस्कस करी हैं प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, कि जब आपको आ, हो जाएगा डिहाइड्रेशन या डायरिया तो आप शुरुआत कैसे करते हैं, ये शुरुआती तौर पे ये रहेगा। ठीक है, अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन देख लें। प्रोबायोटिक्स सबको पता है, प्रोबायोटिक्स के अंदर क्या होते हैं, हमारे बैक्टीरिया वगैरह रहते हैं जो हमारे लिए गट में जाके फायदा करते हैं। तो लिखा भी हुआ है these are microbial cells preparation, ये माइक्रोब्स के सेल्स की प्रिपरेशन होती है, यानी उसके अंदर माइक्रोब्स ही होते हैं, ऐसे सैचेट होते हैं, फाड़ते हैं हम लोग, पानी में घोल के पी लेते हैं। आइदर लाइव या तो जिंदा होते हैं और लाइफोलाइज्ड पाउडर या पाउडर के फॉर्म में होते हैं। That are intended to restore and maintain healthy gut flora. जब हम पेट में जाते हैं, इससे हमारे पेट में जो हेल्दी गट फ्लोरा, जो हमारे पेट के हेल्दी गट फ्लोरा होता है वही होते हैं ये पेट में जाके वापस, और मतलब जो मर गए होते हैं बेचारे उनकी जगह ये काम करने लगते हैं फिर। और have other health benefit, recolonisation द्वारा जाके वो अपनी कॉलोनियां बनाते हैं of the gut by non pathogenic Mostly lactic acid forming bacteria, ठीक है ना। तो वापस से जाकर वहां कॉलोनी बनाते हैं और जो हमारे पेट में जो अच्छे वाले बैक्टीरिया थे जो किसी वजह से कम हो गए थे वो हम इनको खा लेते हैं तो वो बराबर से मेंटेन हो जाते हैं, ठीक है। Forming bacteria and yeast is believed to help restore the balance, ठीक है। इसके आगे लाइन थी कि वो वापस से कॉलोनी बनाते हैं बैक्टीरिया और ईस्ट अपनी, और माना जाता है कि वापस से जो बैलेंस बिगड़ गया था वो सही हो जाता है। Then absorbents, absorbents क्या चीज है, जिन लोगों को याद नहीं है बता दूं, ये रहे एब्जॉर्बेंट्स, ठीक है। Absorbents are the colloidal bulk forming substance like isabgol, isabgol की तरह ही होते हैं ये, ठीक है, जैसे इसबगोल होता है। Methyl cellulose, carboxy methyl cellulose which absorb water and swells, जो पानी को सोख करके फूल जाते हैं। They modify the consistency and frequency of stool and give an impression of improvement. Stool को अंदर जाकर जो पानी होता है ना, फूल जाते हैं तो थोड़े से मोटे हो जाते हैं। जब गाढ़े गाढ़े हो जाएंगे तो क्या लगेगा कि हाँ फिर क्या थोड़ा सा पानी का निकलना कम हो जाएगा, क्योंकि सोख लेंगे, वहां थोड़ी देर रुकेंगे ये, तो वो क्या होता है स्टूल हमारा थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता है। But do not reduce the water and electrolyte loss. बस पानी तो देखो निकल ही रहा है, ठीक है ना, स्टूल का तो इंप्रूवमेंट हो गया, पानी जैसा निकल रहा था वो तो गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा, थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, लेकिन पानी का निकलना कम नहीं होता है। एडजॉर्बेंट, देखो ये ए बी है, ये एडजॉर्बेंट है। Adsorbent like kaolin, pectin, attapulgite and are believed to adsorb bacterial toxin. ये एडजॉर्बेंट होता है, माना जाता है कि जो बैक्टीरिया के द्वारा टॉक्सिन जिनकी वजह से डायरिया हुआ है उसको अपने ऊपर ये सोख लेते हैं। In the gut and coat protect the mucosa, और इस टॉक्सिन को इंटेस्टाइन के म्यूकोसा पे चिपकने नहीं देंगे, ये खुद चिपका लेते हैं अपने अंदर और फिर बाहर निकल जाते हैं, ठीक है, फीसेस के रास्ते। तो बैक्टीरिया का टॉक्सिन हमारी बॉडी से काफी हद तक कम हो जाता है। Then racecadotril, racecadotril decrease intestinal hyper secretion, जो सिक्रीट कर रहा होता है, लिक्विड निकाल रहा होता है, विदाउट अफेक्टिंग मोटिलिटी। मोटिलिटी पे कोई असर नहीं डालेगा, यानी कि जो उसका मोशन था उसमें कोई असर नहीं डालेगा, केवल जो हाइपर सिक्रेशन हो रहा था उसको ये क्या करेगा, कम करेगा। तो बेटा ध्यान रखना, जैसे रेसकॉन्डोट्रिल है तो यहां पर तुम्हें क्या करना है, ये कहाँ गया, ये एंटी सेक्रेटरी ड्रग क्या करेगा, ये सिक्रेशन को रोकेगा। एंटी मोटिलिटी ड्रग, तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन इनका बॉडी पर ही है, इनका हमारी वैसा सीएनएस पर यानी कि ब्रेन पर, हार्ट पर ऐसा कोई बहुत ज्यादा विशेष इनका इफेक्ट नहीं है, ठीक है। डायरेक्ट हमारी बॉडी पे कहाँ इफेक्ट आ रहा है तो वो मेन मेन यहाँ पर मैंने एक एक चाहो तो एक एक लाइन में इसको मेंशन करोगे तुम लोग, ठीक है ना, फार्माकोलॉजिकल एक्शन सबका उसकी हेडिंग के हिसाब से। और या इसको यहाँ पर एक काम कर सकते हो, डायरेक्ट क्या करोगे, फार्माकोलॉजिकल एक्शन साथ साथ में लिखते चलोगे, इसकी डोज लिखते चलोगे, फार्माकोलॉजिकल एक्शन लिखते चलोगे, डोज लिखते चलोगे, है ना, सबसे बेस्ट तरीका हो जाएगा ये। एक लाइन में लिख दो कर क्या रही है, काफी है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, ओके।
आगे आए, ओपियोइड लोप्रामाइड, लोप्रामाइड तो सुना ही होगा काफी लोगों को पता भी हो, लोप्रामाइड खाई भी होगी बहुत से लोगों ने लूज मोशन में। तो लोप्रामाइड क्या है, ओपियोइड्स होते हैं। ओपियोइड्स क्या करते हैं, नींद लेके आएंगे। In addition to their well recognised anti motility, पहली बात तो ये क्या है, ये एंटी मोटिलिटी है, मोशन को कम करते हैं क्योंकि सप्रेस कर रहे हैं action. Opioid reduce intestinal secretion, साथ साथ में इंटेस्टाइनल सिक्रीशन को भी, जो सिक्रीट लिक्विड सिक्रीट हो रहा है उसको भी कम करते हैं। Loperamide has been clearly shown to reduce secretion probably through specific opioid receptor. अब ओपियोइड रिसेप्टर के थ्रू ये सिक्रीशन को क्या कर दे रहे हैं, कम कर दे रहे हैं। तो ओपियोइड सिंपल लिख सकते हैं एक लाइन में, रिड्यूस सिक्रीशन। तो जरूरी नहीं है आप पूरी लाइन लिखो, मैं फिर बताता हूं, पूरी लाइन तो मैं लिखता हूं ताकि जो बच्चे पूरा फुल डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, उनको हेल्प हो। जो बच्चे चाहते हैं कि नहीं हम इतनी लाइन नहीं लिखोगे, तो इतने में से एक मेन वर्ड चुनो, जैसे यहां से क्या निकला, रिड्यूस सिक्रीशन, बस हो गया इसकी फार्माकोलॉजिकल एक्शन खत्म, ठीक है ना। सिलेक्टेड रहना है, लिमिटेड रहना है, अच्छा याद होगा और नंबर अच्छे आएंगे। अब डोज, डोज सबके अपने अपने हिसाब से याद कर लोगे। एजिथ्रोमाइसिन है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, रिफैक्सिमिन है, ठीक है, और प्रोबायोटिक्स आ जाते हैं यहाँ से हमारे पास, ठीक है, याद कर लोगे। तो डोज अपने हिसाब से जो है तुमको लग रहा है, लोप्रामाइड की डोज याद कर लोगे, ठीक है, लैक्टोबैसिलस की डोज याद कर लोगे। इसके तो सैचेट आते हैं, देखो जैसे ये है ना, सैक्रोमाइसिस 250 मिलीग्राम सैचेट आ गया, लैक्टोबैसिलस बी लोंगम एस बलोराडाई 1.5 बिलियन लाइव सेल और sachet, one sachet to be taken suspended in water, milk, fruit juice, किस तरह लिया जाएगा उसका दिया हुआ है साथ में। तो बेटा ये याद करना पड़ा, कोई एक याद कर लो, एक या दो दो, सारे याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैंने सारे लिख दिए हैं जिससे कि हो सकता है किसी को ये वाला पॉइंट याद हो, किसी को ये वाला पॉइंट याद हो, किसी को कोई वाला पॉइंट याद हो, इसलिए मैंने लिखे सारे। क्लियर है। इंडिकेशन, अब वो सारी कंडीशन याद कर लो जहां जहां पर हो सकता है हमें diarrhoea, salmonella food poisoning, travellers diarrhoea है ना, घूमने फिरने से जब डायरिया हो जाता है, कोलेरा हो गया, अमीबियासिस, जियार्डियासिस हो गया, इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज पढ़ेंगे इसको फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में और डिटेल में, जिसके अंदर दो कैटेगरी आती हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रॉन डिजीज, ठीक है ना। यहाँ पे डिटेल में नहीं जाना, डिटेल में जाएंगे हम लोग फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में। क्लियर है। तो ये इंडिकेशंस हो जाएंगे हमारे पास और ये इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हो जाएंगे। तो कॉन्ट्रा इंडिकेशन देखें क्या है, लोप्रामाइड हाइड्रोक्लोराइड, इसका याद कर लोगे, capsule is contraindicated in paediatric patient, जो बच्चे होते हैं लेस देन 2 ईयर, 2 साल से छोटे, उनमें नहीं दिया जाएगा, of age due to the risk of respiratory depression, उनमें रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने की संभावना होती है, and serious cardiac adverse reaction, heart problem आ सकता है। तो 2 साल से छोटे बच्चों में नहीं दोगे, ध्यान रखो, ठीक है।
Who should not take anti diarrhoeal oral, oral कौन नहीं ले सकता, आईवी तो लग जाता है, ओरल अगर इन्फेक्शियस डायरिया है, पेट में जाके इन्फेक्शन है तो ओरल लेने का फायदा नहीं होगा, दिक्कत करेगा तो आईवी लिया जाएगा। Torsade de pointes a type of abnormal heart rhythm, ठीक है, हार्ट रिदम नॉर्मल नहीं है तो नहीं लिया जाएगा। Prolong QT interval in EKG, जो अपना ईसीजी होता है उसी को ईकेजी भी बोल देते हैं, यानी कि ये भी हार्ट प्रॉब्लम है, ये भी हार्ट प्रॉब्लम है एक तरह की। पैरालिसिस ऑफ इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन काम ही नहीं कर रही है तो हम आईवी लेंगे। लिवर प्रॉब्लम है या ब्लडी डायरिया है, इन सभी केसेस में हम लोग ओरल ना लेकर के आईवी का इस्तेमाल करेंगे। तो इन सब चीजों में यहां पर क्या रहेगा, ये कॉन्ट्राइंडिकेशन रहेगा। क्लियर है? तो ये अपना लेक्चर भी खत्म और अपना चैप्टर भी खत्म, ठीक है ना। तो करना क्या है, पढ़ाई करनी है अच्छे से। वीडियो का जो नोट्स का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है कॉल करें, बिंदास करें, बिना डरे करें। ये अपना ऐप है, तमाम फैसिलिटीज मिल रही हैं, ठीक है, बच्चे इसका फायदा उठा रहे हैं, ठीक है। कोर्स का प्राइस मात्र ग्यारह सौ रुपए है। तो करना क्या है, रिवाइज करना है ना, रिवाइज करते रहो, पढ़ते रहो। All the best.